दोस्तों, क्या आप भी export-import business शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं और डॉलर में पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट की दिक्कत है, इन्वेस्टमेंट नहीं है और चाहते हैं कि सर कम से कम इन्वेस्टमेंट में हम लोग अपना export-import business शुरू करें। दोस्तों, export-import business आप कितनी तरह से कर सकते हैं, कितना पैसा यहां पर लगेगा, उसके बारे में आपने काफी ऐसी वीडियोस देख ली हैं। आज इस वीडियो में मैं आपसे बताने वाला हूं, आप कम इन्वेस्टमेंट में, अगर आपके पास लगाने के लिए इन्वेस्टमेंट कम है तो आपको export-import में किस तरह से काम करना चाहिए। अगर आपके पास पैसा कम है तो दोस्तों आप ecommerce export business शुरू कर सकते हैं। तो क्या ये बिजनेस है, कैसे आप शुरू कर सकते हैं, आज इस वीडियो में हम लोग डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मैं तुषार गुप्ता स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल exim vidya पर, जिसके माध्यम से हम आपकी हेल्प करते हैं आपके export-import business को सेटअप करने में, ग्रो करने में और लीगल कंप्लायंसेज में। चलिए चलते हैं आगे और जानते हैं कम इन्वेस्टमेंट में ecommerce export business आप कैसे शुरू करेंगे। दोस्तों, जैसा कि मैं अभी आपसे बता रहा था, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट कम है, पैसा कम है, लेकिन फिर भी डॉलर्स में कमाना चाहते हैं, लाइफ को बड़ा करना चाहते हैं, तो export-import business आप शुरू कर सकते हो। और export-import business में भी दोस्तों आप ecommerce export business शुरू कर सकते हैं। अब ये ecommerce export क्या है, आइए समझते हैं। देखिए, ई कॉमर्स वर्ड आप जानते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, जिस तरह से India के अंदर अमेजॉन है, फ्लिपकार्ट है, स्नैपडील है, मीशो है, इन वेबसाइट्स के थ्रू आप अपनी जो सेल है या फिर परचेज है वो करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप स्पोर्ट्स गुड्स बनाते हैं, क्रिकेट बैट बनाते हैं, तो अमेजॉन के थ्रू अगर आप सेल कर रहे हैं तो दोस्तों आप e commerce business कर रहे हैं। अब ये e commerce business आप डोमेस्टिक करते हैं, विद इन India करते हैं, लेकिन मैं आपसे बता रहा हूं कि आप यही ecommerce business ओवरसीज कीजिए, India के बाहर कीजिए। तो यहां पर अगर ecommerce export आप समझना चाहते हैं तो यहां पर दो तरह से बिजनेस होता है, दो तरह से एक्सपोर्ट बिजनेस करते हैं। पहला बल्क एक्सपोर्ट, यानी कि पूरा कंटेनर उठाया और एक्सपोर्ट कर दिया। अब इस बल्क एक्सपोर्ट में आपने देखा होगा काफी लोग कहते हैं साहब रिस्क होता है, बायर फाइंड करने होते हैं, बड़े-बड़े कंटेनर्स जाते हैं, बड़ी क्वांटिटी जाती है। तो यहां पर यह पूरा कंटेनर अगर जाएगा, आपका कंटेनर पूरा जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, बल्क एक्सपोर्ट करते हैं, यानी कि बिजनेस टू बिजनेस। यहां पर आप भी एक बिजनेस है और जब आपका बायर है वो भी एक बिजनेस होगा। उसके अलावा दोस्तों आप काम कर सकते हो सिंगल यूनिट एक्सपोर्ट करके। अगर आपका बजट कम है, कम इन्वेस्टमेंट में काम करना चाहते हो, आर्टिशन हो, कारीगर हो, घर से शुरू करना चाहते हो, तो आप दोस्तों सिंगल यूनिट के साथ अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं।
यहां पर आपको बी टू सी यानी कि आप एक बिजनेस और जो आपका बायर है वो एक कस्टमर होने वाला है, एंड यूजर होने वाला है। तो यहां पर आपको प्रॉफिटेबिलिटी भी ज्यादा मिलेगी। जितनी मेहनत आपको यहां पर बल्क में बायर को ट्रस्ट जनरेट करने में लगती थी, यहां पर उतनी नहीं लगेगी, बिकॉज यहां पर जो कंपनीज हैं उनके ट्रस्ट की वजह से आपके पास ऑर्डर आने वाला है और पूरा जो एक इकोसिस्टम है ऑलरेडी बना हुआ आपको यहां पर मिल जाएगा। तो यहां पर भी आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो बात करें ई कॉमर्स की, तो यहां पर एक सिंगल यूनिट आप एक्सपोर्ट करते हैं, जबकि बल्क में आप बहुत ज्यादा 100, 200, 500, 1000 यूनिट यहां पर आप एक्सपोर्ट करते हैं। दोस्तों अभी आपने देखा ई कॉमर्स के बारे में एक सिंगल यूनिट एक्सपोर्ट करना e commerce export है। यहां पर आप एक अपने घर से बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अब दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि सर ये e commerce export business शुरू किन वेबसाइट्स पर करें? India में तो हमने सुना है Amazon dot in, Meesho, Snapdeal, Flipkart. क्या ओवरसीज में जाने के लिए, ग्लोबल या इंटरनेशनल मार्केट में जाने के लिए कोई स्पेसिफिक वेबसाइट्स हैं? तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो स्क्रीन पर कुछ स्पेसिफिक वेबसाइट हैं जिनके थ्रू आप अपना e commerce export business शुरू कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है Amazon dot com. Amazon dot in India के लिए यूज की जाती है, Amazon dot com overseas के लिए यूज करते हैं। यहां पर आप ग्लोबल अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों etsy dot com पे आप अपना काम शुरू कर सकते हैं। जितने भी हैंडमेड प्रोडक्ट हैं, हैंडीक्राफ्ट है, हैंडीक्राफ्ट स्पेशली आप etsy dot com के साथ शुरू कर सकते हैं, बिकॉज जितना भी हैंडमेड आइटम है, चाहे वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो, आपका इमिटेशन ज्वेलरी हो, तो जितना भी हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड वर्क है वो सारा का सारा आप etsy dot com पे सेल कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके अलावा और कोई कैटेगरी है तो वो यहाँ पर सेल करना थोड़ा डिफिकल्ट होगा, नहीं आप कर पाएंगे। फिलहाल के लिए etsy dot com पर रजिस्ट्रेशन कुछ टाइम के लिए अभी होल्ड है, लेकिन आ गया मोस्ट प्रोबेबली वो ओपन हो जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों आप ebay dot com पे काम शुरू कर सकते हैं अपना e commerce export का। ebay dot com की रीच काफ़ी बड़ी है, यूएस बेस्ड वेबसाइट है और यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छे ऑर्डर देखने को मिल जाएंगे और बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट के साथ ebay के साथ आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। सो, दोस्तों अभी आपने देखा आपको e commerce export business करना चाहिए अगर आपके पास कम इन्वेस्टमेंट है। किन वेबसाइट्स के थ्रू ये बिजनेस होगा, किस तरह से यहाँ पर यूनिट सिंगल जाएगी कि बल्क जाएगी, ये सारी बातें आप समझ चुके हैं। अभी समझने वाली बात है कि सर ये जो e commerce export business है ये शुरू कैसे होगा, क्या रिक्वायरमेंट है, क्या हमें डॉक्यूमेंटेशन की कंप्लीशन करनी है या हमें इमेजेस चाहिए, प्रोडक्ट चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट क्या है इस बिजनेस को करने की। तो देखिए अगर आप इस बिजनेस को करना चाहते हैं तो जो आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट है वो है आपको डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, यानी कि आपका बिजनेस रजिस्टर्ड होना चाहिए, बिजनेस आपका रजिस्टर होना चाहिए। अब सर बिजनेस रजिस्टर कराने के लिए आपको चाहिए जीएसटी, IC code, bank account, RCMC. तो जो export-import business के लिए बेसिक डॉक्यूमेंट होते हैं वो सारे डॉक्यूमेंट की यहाँ रिक्वायरमेंट आपको पड़ने वाली है। बिकॉज अगर आप India में काम कर रहे हो तो आईसी कोड की रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन अगर आप ओवरसीज काम करेंगे तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड आपको यहाँ रिक्वायर्ड होने वाला है। तो सारे बेसिक डॉक्यूमेंट आपको यहाँ रिक्वायर्ड है। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है आपका प्रोडक्ट, आपको बेचना क्या है यहाँ पर, जो नियर बाय आपके पास अवेलेबल है जिसे ईजिली आप सोर्स कर सकते हैं, उस प्रोडक्ट को आप चूज कीजिए, उस पर देखिए उसकी प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, क्या प्राइस में वो आएगा, किस प्राइस पर वो जाएगा। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर प्रोडक्ट के बारे में रिसर्च करनी होगी। उसके अलावा दोस्तों उसकी एसेट्स अपने पास रेडी रखिए, इमेजेस और डिस्क्रिप्शन। हमारे पास काफ़ी लोग आते हैं, काफ़ी हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं, वो ज़्यादातर क्या करते हैं, प्रोडक्ट चूज कर लेते हैं, अपना डॉक्यूमेंटेशन बना लेते हैं, लेकिन इमेजेस और डिस्क्रिप्शन अपना रेडी नहीं रखते और रजिस्ट्रेशन करने लग जाते हैं और फिर उनको काफ़ी प्रॉब्लम आती है। देखिए India में टेंडेंसी क्या है, यहाँ हम लोग इमेजेस देखते हैं, लेकिन ओवरसीज मार्केट में ज़्यादातर इमेजेस डिस्क्रिप्शन दोनों ही चेक करते हैं। तो यहाँ पर आपको अपनी इमेजेस और डिस्क्रिप्शन ओरिजिनल रखने हैं, कहीं से कॉपी या पेस्ट नहीं करना, राइट। तो ये कुछ आपको चीज़ें हैं जो आपको इस बिजनेस में रिक्वायर्ड होने वाली हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आप ecommerce export business करना चाहते हैं और आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो हम आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाले हैं। नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, हमें यहाँ कमेंट में बता सकते हैं, हम आपकी डेफिनेटली हेल्प करेंगे आपके ecommerce export business को सेटअप और ग्रो कराने में। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।